सभी किसान भाइयों का और डेयरी फार्मर्स का एक बार फिर स्वागत है हमारे YouTube चैनल MANN FARMS पे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जो बुल सीरीज़ की वीडियो है, इसके अंदर डिस्कस करेंगे एबीएस के दो imported बुल्स, ABS HAMMER और ABS SPIKE। किस काउ पे इनका बेस्ट रिजल्ट आएगा, दोनों बुल्स का बिल्कुल फुल COMPARISON करेंगे। कौन सा बुल मिल्क ज़्यादा IMPROVE करेगा, कौन सा फैट ज़्यादा IMPROVE करेगा, किसकी फर्टिलिटी ज़्यादा है, किसका सोमैटिक सेल स्कोर से लेके जितना भी आपका अडर स्कोर है, फीट लेग स्कोर है, इन दोनों बुल्स का टोटल COMPARISON करेंगे, जिससे आपको एग्जैक्ट आइडिया लग सके कि कौन सा बुल किस तरह की गाय पे यूज़ करने से आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। कि आपके फार्म पे अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो किस बुल को यूज़ करने से नेक्स्ट जनरेशन में आपको वो प्रॉब्लम को फेस नहीं करना पड़ेगा। इसलिए इन दोनों बुल्स का कंप्लीट आज हम एनालिसिस करेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, ABS HAMMER को देख लेते हैं। कोड है 19591 और ये आप इसकी पिक्चर भी देख सकते हो, इसकी ब्लड लाइन की। इसकी पेडिग्री पे आते हैं सीधा, तो सायर है इसका डेनोवो सेगवे ईटीबुल और जो डैम है इसकी डैम होती है माँ मदर, और ये जो इसकी डैम है ये है ABS SPOK 7702 पोल्ड ईटी। इसके बाद जो इसका मैटरनल ग्रैंड सायर है वो है इसका नाना जो है रोजीलेन एलएलसी स्पोक, और मैटरनल ग्रैंड डैम जो इसकी नानी है वो है एबीएस जैजलिन। तो ये इसकी कंप्लीट पेडिग्री दी गई है। इसके बाद मैटरनल ग्रैंड ग्रैंड सायर है जो पड़नाना है पावर बॉल पी। तो टोटल पोल्ड ब्लड लाइन है। इसके बाद हम इसके बाद दोबारा से <coughs> हम देखते हैं कि इसकी जो पेडिग्री है, क्योंकि जो एबीएस की वेबसाइट है वहाँ पर इसकी जो मदर का रिकॉर्ड है वो मेंशन नहीं किया गया है कितना उसका दूध है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसकी डैम है एबीएस स्पोक, उसका जो रिकॉर्ड है 3 टाइम्स मिल्किंग में 319 दिनों में 28,620 पाउंड्स है, जो कि आपका लगभग बारह-तेरह हज़ार किलो दूध होता है लैक्टेशन में। और आप फैट देखिए 5.7% फैट। तो ये जो बुल है बहुत ही अच्छा फैट आपको देने वाला है। उसके बाद ये पेडिग्री है, ये आपको हम पहले भी बता चुके हैं, सेगवे स्पोक पावर बॉल बी, लगभग आपकी सारी पोल्ड पेडिग्री है। पोल्ड का मतलब होता है कि नेचुरली जिनके सींग नहीं आते हैं, इसलिए ये पी आगे लिखा होता है। तो हैमर की बछड़ियों के बहुत चांसेस ऐसे रहेंगे, अगर वो आपके हैमर बुल की ब्लड लाइन पे जाते हैं तो उनकी बछड़ियाँ जो सींग है वो नहीं आएँगे। और जो टीपीआई है वो है प्लस अट्ठाईस सौ सात।
काफ़ी अच्छा टीपीआई है, टोटल प्रोडक्शन इंडेक्स। इसके अंदर हम सारे फैक्टर काउंट में लेते हैं, उसका udder score, production, fertility, feet leg score, सारा हेल्थ स्कोर, उसके बाद ही ये टीपीआई बनता है। जितना ज़्यादा आपका टीपीआई होगा उतना ही बुल ज़्यादा अच्छा होगा। तो जैसा हमने आपको पहले भी बताया था, अगर आपके फार्म पे फ़ैट की समस्या है, एचएफ का फ़ैट काफ़ी कम आता है, तो आप हैमर बुल को यूज़ कीजिए, तो आने वाली बछड़ियों में आपको जो फ़ैट की प्रॉब्लम है वो सॉल्व होएगी, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा एक फ़ैट इम्प्रूवर बुल है जो प्लस 106 एलबीएस फ़ैट को बहुत ही ज़्यादा अच्छा IMPROVE कर रहा है। इसके बाद प्रोडक्टिव लाइफ देख लेते हैं, प्लस 2.9, कितने लंबे टाइम तक जो आपका वो बुल है, जो उसकी बछड़ियाँ आएंगी वो आपको प्रोडक्टिव रहेंगी, लंबे टाइम तक दूध देंगी। जितना ज़्यादा होगा ये उतना ही इसकी जो बछड़ियाँ हैं वो आपको लंबे टाइम तक दूध देने वाली बनेंगी। सोमैटिक सेल स्कोर 2.79 है, ये भी काफ़ी लो है, तो मेस्टाइटिस की भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। हीफर कंसेप्शन रेट और काउ कंसेप्शन रेट प्लस में है, डीपीआर माइनस में है, तो फर्टिलिटी लगभग एवरेज है। अगर आपकी गाय अच्छी है, उसकी सेहत सही है, उसको कोई इन्फेक्शन नहीं है, विटामिन मिनरल्स कंप्लीट है, तो आपको कंसेप्शन में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि फर्टिलिटी स्कोर इसका एवरेज में है, कोई ना ज़्यादा कम है ना ज़्यादा है, और सोमैटिक सेल स्कोर भी कम है, मैस्टाइटिस की भी आपको फ्यूचर में ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी और प्रोडक्टिव लाइफ भी ठीक है। तो मेन एडवांटेज जो हैमर बुल का है वो है फ़ैट इम्प्रूवर बुल। अगर आपके फार्म पे फ़ैट की समस्या है तो आप इस बुल को ज़रूर यूज़ कीजिए, आने वाले बछड़ियों में वो प्रॉब्लम नहीं आएगी। इसके बाद देख लेते हैं अडर स्कोर। अडर स्कोर है यूडीसी, काफ़ी अच्छा अडर स्कोर है, प्लस में 1.31, तो अडर क्वालिटी बहुत अच्छी बनेगी। और इसका जो फीट लेग स्कोर है वो लगभग ज़ीरो है, ना ही ज़्यादा IMPROVE कर रहा है ना ही को उसमें कमी आएगी। तो फीट लेग्स और जो बॉडी वेट कॉम्पोजिट है, बॉडी वेट कॉम्पोजिट माइनस में है, तो जो बछड़ियाँ आएंगी उनकी स्ट्रेंथ कम हो सकती है, उनकी जो आपका बॉडी डेप्थ है वो भी कम हो सकती है, लेकिन अडर स्कोर काफ़ी अच्छा आएगा। तो जो मेन बुल है, जो आपका हैमर बुल है, आप जो मेन इसको यूज़ कर सकते हैं वो दो जगह इसका मेन एडवांटेज आएगा। अडर की क्वालिटी बहुत अच्छी आएगी बछड़ियों में और फैट IMPROVE करेगा। तो अगर आपके फार्म पे ये दो प्रॉब्लम्स है तो आप इस बुल को यूज़ कर सकते हो। इसके बाद स्पाइक बुल देखते हैं, कोड है 19596। ये आप स्पाइक बुल की फ़ोटो भी देख सकते हो स्क्रीन पे। अब इसकी पेडिग्री देख लेते हैं। इसकी पेडिग्री जो सायर है, फादर है, वो है डेनोवो वर्चू ईटी और डैम है इसकी ABS Jericho 7760। Maternal grand sire भी है इसका I G H A B S Jericho जो इसका नाना है, और मैटरनल ग्रैंड डैम नानी है सुपर जैकॉल 9657 और मैटरनल ग्रैंड ग्रैंड सायर जो पड़नाना है वो कोजेंट सुपर शॉट है। ये नाम आपने डेनमार्क के भी काफ़ी बुल्स में देखा होगा, चालीस एक सौ सोलह में, चालीस एक सौ बीस में, पचास हज़ार तिरपन में, उन सब का ये फादर है कोजेंट सुपर शॉट। तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि ब्रीडिंग करते वक्त पूरी पेडिग्री को देखें ताकि आपकी फार्म पे इन ब्रीडिंग नहीं होगी। तो ये जो अब हमने स्क्रीन दिखाई है इसमें आप इसकी डैम का रिकॉर्ड देख सकते हो जो ए बी एस जेरिको है। तो अगर मदर का COMPARISON करें तो किसकी माँ ज़्यादा अच्छी है दोनों बुल्स में, तो ये जो है वो ए बी एस स्पाइक की जो मदर है वो ज़्यादा अच्छी है। उसने आपको पहले ही लैक्टेशन में थ्री टाइम्स मिल्किंग में तीन सौ पैंसठ दिन में चौंतीस हज़ार सात सौ सत्तर पाउंड दूध दिया है, जो कि आपका काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड हो जाता है सोलह सत्रह हज़ार के करीब। तो ये काफ़ी लगभग नहीं सत्रह हज़ार नहीं होगा, लगभग पंद्रह हज़ार के करीब। और जो फैट है वो काफ़ी अच्छा है थ्री पॉइंट नाइन। तो मदर जो है वो ए बी एस स्पाइक की ज़्यादा अच्छी है मिल्क रिकॉर्ड के वाइज। अगर हम ओवरऑल टी पी आई की बात करें तो जो हैमर है उसका टी पी आई अट्ठाईस सौ से ऊपर था और इसका टी पी आई सत्ताईस सौ दस है। तो जो ओवरऑल T P I wise bull देखें तो हैमर ज़्यादा अच्छा है। अगर हम सारे फैक्टर काउंट करते हैं जिसमें production, health, fertility, udder, feet legs हर एक चीज़ काउंट करते हैं तो जो टी पी आई है ओवरऑल वो हैमर बुल का ज़्यादा है as comparison to spike bull. लेकिन जो मदर का रिकॉर्ड है वो ज़्यादा अच्छा ए बी एस स्पाइक का है अगर आप उसको कंपेयर करोगे A B S hammer bull से। क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ कि माँ का भी अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डायरेक्ट आपके जो माँ के जीन्स हैं वो आपके बुल के अंदर आते हैं, लगभग फिफ्टी परसेंट तो आ ही जाते हैं। तो इसका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है मदर का। और ये जो मिल्क है ये plus three sixty three improve कर रहा है, फैट प्लस सेवेंटी थ्री improve कर रहा है। तो ये नॉर्मल है, उतना नहीं IMPROVE कर रहा है जितना आपका हैमर IMPROVE कर रहा था। अब स्पाइक का सबसे बड़ा एडवांटेज आता है प्रोडक्टिव लाइफ में। इसका जो प्रोडक्टिव लाइफ है प्लस फाइव पॉइंट सेवन, इस बहुत ज़्यादा है हैमर से, हैमर का प्लस टू पॉइंट नाइन था। तो बहुत लंबे टाइम तक इसकी जो बछड़ियाँ हैं वो दूध देंगी, वो प्रोडक्टिव रहेंगी आपके हर्ड में। यही एडवांटेज इसको इसकी मदर से मिल रहा है, क्योंकि इसकी जो मदर है ए बी एस स्पाइक की वो ज़्यादा दूध की है as compare to A B S hammer. तो अगर आपके फार्म पे ये समस्या आती है कि पशु जल्दी ड्राई हो जाते हैं, प्रेग्नेंट होते ही लंबे टाइम दूध नहीं देते या पीक मेंटेन नहीं करते, तो ए बी एस जो स्पाइक है वो बुल ज़्यादा अच्छा है लंबे टाइम तक दूध लेने के लिए। सोमैटिक सेल स्कोर लगभग दोनों का बराबर है, हैमर का टू पॉइंट सेवन था, इसका टू पॉइंट एट थ्री है। और फर्टिलिटी भी आप देखोगे स्पाइक की ज़्यादा अच्छी है एज़ कंपेयर टू हैमर।
इसके बाद अगर ओवरऑल स्कोर देखते हैं तो अडर स्कोर जो है वो हैमर का ज़्यादा अच्छा है, हैमर का ज़्यादा अच्छा अडर क्वालिटी आएगा। Feet leg score, feet leg score आपका ABS SPIKE का ज़्यादा अच्छा है as compare to ABS hammer. और उसके बाद बॉडी वेट कंपोजिट, ये दोनों का ही माइनस है। और अगर साइज़ देखेंगे तो हैमर की जो बछड़ियाँ हैं उनका जो साइज़ है वो ज़्यादा आएगा as compare to ABS spike की बछड़ियों से। तो अगर आपको जो स्पाइक है वो यूज़ करना है, ये एक ओवरऑल बैलेंस्ड बुल है, इसके अंदर आपको दो जगह एडवांटेज मिलेगा। एक तो ये पैरों से मजबूत है, हैमर से ज़्यादा अच्छा इसका फीट एंड लेग स्कोर है, और दूसरा इसकी जो प्रोडक्टिव लाइफ है, लंबे टाइम दूध देने की जो क्षमता है वो इसकी ज़्यादा है। तो अगर आपके फार्म पे फैट या अडर की प्रॉब्लम है तो आप ABS HAMMER को यूज़ कीजिए, और अगर आपके फार्म पे फीट लेग स्कोर या फिर लंबे टाइम दूध नहीं देने की, लंबे टाइम दूध नहीं देने की समस्या है तो आप ABS SPIKE को यूज़ कीजिए। यही इन दोनों बुल का जो है वो कंप्लीट निचोड़ है, कंप्लीट एनालिसिस है, जिसमें आपको ये दोनों बुल मैक्सिमम बेनिफिट देंगे अगर आप इस तरीके से इनको यूज़ करेंगे। बाकी जिन भी फ्रेंड्स के बाद ABS SPIKE और हैमर की हीफर्स हैं या वो हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं कि उनको कैसा रिज़ल्ट मिला है। सभी फ्रेंड्स का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।